दिपिका पादुकोन को फिल्म कॉक्टेल में उनके किरदार वेरानिका के लिए काफी वाहवाही मिल रही है जिससे वो खुश भी है पाउं पढ़ती हूँ जो हुआ से बुट के फ्रेस्टार नहीं ले सकते दिपिका कहती है कि उनके सक्रदार ने उन पर ऐसा असर छोड़ा कि अपने सक्रदार से बाहर आने में उन्हें काफी वक्त लग गया When we were doing promotions and when we were talking about the movie and I kept saying to everyone that I've put in a lot of heart and soul into making this movie and it's not it not only was physically challenging for me but also mentally and emotionally draining and it's a film that actually took me a lot of time personally to get out of that character especially because of the second half and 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 those kind of scenes वोक्स ओफिस पर कॉक्टेल को मिले अच्छे रिस्पॉंस के बाद कहा जा रहा है कि परम जल्दी सौ करोर के क्लब में शामिल हो सकती है लेकिन दिपिका को फिन्मके बिजन्स से कोई लेना देना नहीं है वो मानती है कि उनके लिए ओड्स और विजन्स के रहया है माइने रखती है कि लुए मोरा घ्रति। वाइब कशे सौकरा में अड़ा जील्दिटी 우ो Olomew week फिल्म कॉक्टेल में दीपिका के कैरेक्टर विरानिका को डिजाइनर अनाइटा श्रॉफ ने स्टाइल किया था दीपिका जल्दी साउथ के सूपरस्टार रजनीकांथ के साथ तमिल फिल्म कोचा दयां में नजर आएंगी साथ ही वो अयान मुखर जी की फिल्म ये जवानी है दिवानी की शूटिंग भी कर रही है